hello doston namaskar. आज हमारे पास है ये vivo Y91 का phone है दोस्तों, और इसमें आज हम आपको folder लगा के मतलब दिखाएंगे कैसे इसे फिट किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग को video को पूरा देखना है और आप लोग को देखना है, सीखना है कैसे folder को लगाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ बैक पैनल ओपन करेंगे और यहाँ पे हम ये हम फिंगरप्रिंट का पत्ता यहाँ से निकाल देंगे इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे फिंगरप्रिंट का पत्ता निकालने के बाद में हम फिर बैटरी को रिमूव करेंगे, ठीक। बैटरी को रिमूव करने के बाद में हम यहाँ पे अपना ये टच पुराना पत्ता जो है टच वाला, ठीक, इसको हम यहाँ से निकाल देंगे। ये हमारा folder का पत्ता था। और फिर हम यहाँ folder को इसको एसएमडी मशीन की सहायता से यहाँ पे इसे इसको हीट करेंगे, थोड़ा सा गर्म कर लेंगे, ठीक है, ताकि जो हमारा पुराना वाला गम है वो आसानी से निकल जाए, ठीक। तो हमने इसको गर्म कर लिया है और फिर यहाँ से इसे चारों साइड से इस तरीके से ध्यान से, आप चाहें तो ओपनर की मदद से भी कर सकते हो, ठीक है। आपको अगर आपके पास है ओपनर तो आप ओपनर की मदद से भी कर सकते हो, अदरवाइज़ अगर आप एसएमडी से हीट कर लोगे तो आपको ओपनर की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, आराम से निकल जाएगा, ठीक। और उसे निकालने के बाद में आराम से इस तरीके से निकाल लेना है, ओके। यहाँ पे आप ऐसे निकालने के बाद आपको पुराना वाला डिस्प्ले जो है उसको एक साइड में रख दीजिए और फिर अपने पैनल पे आ जाइए, ठीक है। पैनल पे आने के बाद में क्या करना है हमें, यहाँ पे हमको पैनल को साफ़ करना है अच्छी तरीके से, पूरी तरी-, चारों साइड को पूरी तरीके से साफ़ करना है और अपना कैमरा और सेंसर को ध्यान देना है ताकि उस पर कोई मतलब कोई चीज़ जाए जो गल गर्दा वर्दा है वो ना जाए, ओके। तो इस तरीके से हमको अपने सारे बैक पैनल को पूरी अच्छी तरीके से साफ़ कर लेनी है। तो इसको हम पहले साफ़ कर लेते हैं दोस्तों, फिर आप लोग को आगे के बताते हैं, ठीक है। तो अभी हम इसको फटाफट इसको साफ़ कर लिए हैं यहाँ पे, और हर साइड से साफ़ कर लेना है। और पैनल में देखना है दोस्तों, पैनल कहीं से बेंड नहीं होनी चाहिए, बेंड का मतलब कहीं से टूटा नहीं होना चाहिए, ठीक है, और कहीं से टेढ़ा नहीं होना है। अगर टेढ़ा है तो उसे आप सीधा कर लीजिए। देख सकते हो हमने पूरी तरीके अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है, ठीक, चारों साइड में। अब हम यहाँ पे गम अप्लाई करेंगे। ये गम हमारा है दोस्तों, इसको हम अप्लाई करेंगे यहाँ पे। और हमको कैमरा और सेंसर ये दोनों चीज़ छोड़ के ही लगानी है। कैमरा और सेंसर दोनों कैम-, कैमरा के पास ही सेंसर भी है दोस्तों इस phone में। इस साइड में जहाँ कैमरा लगा हुआ है वहीं पर सेंसर भी है, तो इसको हम वहाँ पे गम नहीं लगाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे आराम से थोड़ा-थोड़ा करके यहाँ पे गम को हमें अप्लाई करनी है, ज़्यादा नहीं लगाना है दोस्तों, बहुत थोड़ा सा लगाना है। ऐसा नहीं कि आप ज़्यादा लगा दोगे तो आपका जो पैनल है मतलब टच है वो आपका अच्छे से चिपक जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आप ज़्यादा लगा दोगे तो आपका टच जो है वो बर्बाद हो जाएगा, ठीक है। उसके अंदर ब्लैक ब्लैक हो जाएगा, आपका डिस्प्ले के अंदर जो है वो ब्लैक ब्लैक दिखने लगेगा। तो इसलिए आपको ज़्यादा नहीं लगाना है, थोड़ा सा लगाना है। और अगर आपसे ज़्यादा हो भी जा रहा है तो मैं आगे बताऊंगा उसे कैसे निकाल लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी देखो इस तरीके से आराम से हल्के हाथों से लगाना है और चारों साइड से लगा लेना है, ओके। और यहाँ पे देखो, यहाँ कैमरे के पास में, यहाँ इस बीच में नहीं जाना है। देखिए यहाँ कैमरे के हर दोनों साइड छुटा हुआ है, ठीक है। और ये हमारा है सेंसर और कैमरा दोनों साथ में ही लगे हुए हैं, ठीक।
इस वजह से हमको कैमरा और सेंसर पर नहीं जाना है, नहीं तो हमारा जो है ना तो कैमरा काम करेगा और ना ही सेंसर काम करेगा। अभी हमारा हो गया है। अब हमको ये देख लीजिए हमारा ये नया वाला डिस्प्ले है और यहाँ पे इसको, इस पन्नी को निकालने के बाद में इसको इस तरीके से चिपका देंगे। इसको चिपकाने से इसमें अर्थिंग जाता है दोस्तों और इससे जो हमारा टच ऑटोमेटिक काम वगैरह करता ही है, लगभग लगभग नहीं कर पाता है, नहीं करता है, ठीक है। तो इसलिए हमको यहाँ पे पन्नी को उजाड़ना ज़रूरी है, जो पन्नी है उसे निकालना भी ज़रूरी है। तो पन्नी को निकालने के बाद में इस तरीके से आराम से आपको इस तरीके से आराम से रख देना है, चिपका देना है, ठीक। यहाँ देखो बराबर से ऐसे रख के हल्के हाथों से फिर इसको दबा देंगे। यहाँ हल्के हाथों से इसको दबाएंगे, ये इस तरीके से ऐसे आराम से दबाते आएंगे, दबाते आएंगे और ये हमारा हो गया, ठीक। अब मान लो तुम्हारा ये ज़्यादा कहीं हो गया तो आप इस तरीके से करके इस वाले से ऐसे आराम से ऊपर से निकाल लेना है, जो जो ऊपर का है, ठीक है, ऊपर जैसे ज़्यादा हो गया, बाहर आ गया, तो उसको हम फटाफट इस तरीके से निकाल लेंगे, ओके। तो अभी हमने इसको, इसको भी इस तरीके से आपको बता दिया है। अगर आपका ज़्यादा हो जा रहा है गम तो आप इस तरीके से निकाल लीजिएगा और फिर अपने आप को यहाँ पे डिस्प्ले का जो पत्ता है उसे यहाँ पे चिपका देना है आराम से, ठीक, बराबर से ला के इसको चिपका देना है, ओके। बस आपका हो गया, यहाँ पे डिस्प्ले का जो है वो काम हो गया। अब आपको यहाँ पे फटाफट बैटरी लगानी है और बैटरी को यहाँ पे बैटरी का जो पत्ता है उसे लगा देना है। उसके बाद को आपको नट कस देना है। इसको पूरा, इसमें पूरी बॉडी खोलनी नहीं होती दोस्तों, इसमें ओनली फॉर वन बॉडी खोलनी होती है और वन स्क्रू खोलना होता है, ठीक। यहाँ पे बैटरी के ऊपर जो एक लगा होता है हमारा जो पत्ती है उसको ही यहाँ पे लगाना है, एक ही स्क्रू यहाँ पे आपको सारा नहीं खोलना है। एक ही स्क्रू खोलने के बाद में आपका डिस्प्ले भी लग जाएगा, बैटरी भी निकल जाएगी। इस तरीके से आपको एक स्क्रू कस देना है, उसके बाद में आपको पैनल लगा लेना है। पैनल लगाते समय मैं आपको फिर से बता दूँ दोस्तों, आपको यहाँ फिंगरप्रिंट को इस तरीके से ला के लगा लेना है, ठीक। फिंगरप्रिंट है ये, फिंगरप्रिंट का पत्ता है, इसको आपको लगा देना है इस तरीके से आराम से। और इसको लगाने के बाद में आपको फिंगरप्रिंट लग जाए आपका तो फिर आपको पैनल को बंद कर देना है, ठीक, यहाँ पे। और सबसे पहले आपको जिस तरफ बटन लगी हुई है दोस्तों, कोशिश कीजिएगा उस साइड से आपको पैनल लगाना है, ठीक है। पहले जिस तरह बटन लगी हो उस तरफ पैनल लगाइए, उसके बाद में आपको पैनल लग जाए फिर आप हो गया आपका। तो यहाँ पे हमने हमारा डिस्प्ले वो ओके है दोस्तों, आप देख सकते हो यहाँ पे ओपन हो गया है, ठीक है। अब हम यहाँ पे अपना रबड़ को अप्लाई करेंगे, ठीक है। इस पे हम रबड़ को अप्लाई करेंगे यहाँ पे फटाफट। तो इस तरीके से हमारा ये देख सकते हो ये रबड़ है और अब हम इसको यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। ज़्यादा बड़ा भी रबड़ नहीं है, नहीं ज़्यादा छोटा है, आप देख सकते हो यहाँ पे इस तरीके से है।
और अब हम यहाँ पे देखिए ये, ठीक, ये इतना बड़ा हो रहा है। अब हम इसको क्या करेंगे, इसको तीन बार ही इसको घुमाएंगे दोस्तों, एक दो और ये तीन। इसको इस रबड़ को हम तीन बार ही घुमाएंगे दोस्तों। आप चाहे सिंगल रबड़ लगा सकते हो, आपकी मर्जी हो तो आप डबल रबड़ भी लगा सकते हो, लेकिन तीन बार से ज़्यादा आपको नहीं लगानी है। तो इस तरीके से करके आपको चार पांच रबड़ यहाँ पे अप्लाई कर देनी है। आपको हम दिखा रहे हैं कहाँ पे कैसे करनी है, ठीक है। तो आप यहाँ पे इस तरीके से आप ये तीन तीन करके आपको फटाफट यहाँ पे इस तरीके से लगाते जाना है, ठीक। इस तरीके से आपको करके लगाते जाना है और ये आपका हो गया, ठीक। ये एक दो तीन, ओके। इस तरीके से आपको लगा लेना है और आपका यहाँ पे हो गया, देख सकते हो हमने पांच रबड़ इस तरीके से, ठीक है, लगाया है। और अब आपको दो तीन रबड़ आपको ऊपर की साइड से और नीचे की साइड तक लगाना है, ठीक। जहाँ पे इस तरीके से ये आपको, आप दो लगा लीजिए या आपको तीन लगा लीजिए तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बस ये आपका हो गया। इस तरीके से लगा के आपको रख देना है और आपको ये phone लगभग आधे घंटे के लिए रख देना है, इसको नहीं यूज करना है और आधे घंटे के बाद ही आपको यूज करना है, ठीक है। तो जहाँ पे अगर आधे घंटे के बाद भी आपको जहाँ लगता है कि नहीं चपक के रखा था, वहाँ पे आपको गम लगा देना है, ओके।